हेलो ऑल, आज का टॉपिक है PCB. तो PCB का फुल फॉर्म क्या होता है? Process control block. ठीक है, PCB को और क्या बोलते हैं? इसे बोला जाता है टास्क कंट्रोल ब्लॉक। और क्या बोलते हैं PCB को? इसे बोलते हैं प्रोसेस डिस्क्रिप्टर। ठीक है, तो PCB को क्या बोलते हैं? Process Control Block बोलते हैं, टास्क कंट्रोल ब्लॉक बोलते हैं और क्या बोलते हैं? प्रोसेस डिस्क्रिप्टर बोला जाता है। ठीक है, तो PCB की डेफिनेशन क्या होगी? PCB is a data structure used by computer operating system to store all the information about a process. तो PCB क्या होता है? PCB क्या है? एक डेटा स्ट्रक्चर है जो क्या कंटेन करके रखता है? प्रोसेस से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होती है ना उसको कंटेन करके रखता है। और क्या बोलते हैं PCB को? PCB क्या रिप्रेजेंट करता है? प्रोसेस को रिप्रेजेंट करता है। तो जब भी एक प्रोसेस क्रिएट होती है ना तो operating system क्या करता है? उस प्रोसेस से रिलेटेड या फिर हम बोल सकते हैं उस प्रोसेस के करस्पॉन्डिंग एक PCB को क्रिएट करता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे कि ये प्रोसेस वन है तो इस प्रोसेस वन के करस्पॉन्डिंग क्या बनेगा? PCB बनेगा। प्रोसेस टू है तो इस प्रोसेस टू के करस्पॉन्डिंग क्या बनेगा? PCB बनेगा। तो ये जो PCB होते हैं ना, ये क्या होते हैं? यूनिक होते हैं। हर प्रोसेस का अलग PCB होता है। और ये PCB क्या करते हैं? जब प्रोसेस क्रिएट होती है ना, operating system जब किसी प्रोसेस को क्रिएट करता है ना, तब क्या होता है? एक डेटा स्ट्रक्चर भी क्रिएट होता है जो क्या करता है? उस प्रोसेस से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन होगी उस PCB के अंदर स्टोर करके रखता है। तो इस PCB का यूज क्या है? इस PCB का यूज ये है कि जो प्रोसेस है इसका जो एग्जीक्यूशन स्टेटस होता है ना उसको ट्रैक करने के लिए PCB का यूज किया जाता है। इसका मतलब क्या है कि जैसे क्या होता है, एक प्रोसेस है, है ना, उसने क्या किया, अपने स्टेट को चेंज किया या फिर ना स्टेट में ट्रांजिशन किया, एक स्टेट से दूसरी स्टेट के अंदर जा रही है, तब क्या करता है जो PCB होता है ना, क्या करता है, इससे रिलेटेड, इस प्रोसेस से रिलेटेड जितनी भी इंफॉर्मेशन है ना उसको अपडेट कर देता है। और ये अपडेट कैसे करता है कि हर प्रोसेस का क्या होता है, एक पीआईडी होता है। इस पीआईडी का फुल फॉर्म है प्रोसेस आइडेंटिफिकेशन नंबर। ठीक है, और किस यूज में आता है ये PCB? ये PCB यूज आता है प्रोसेस मैनेजमेंट में। प्रोसेस के मैनेजमेंट में भी PCB यूज में आता है। अब हम ये देखते हैं कि जो PCB होते हैं वो कहाँ पे स्टोर होते हैं।
फॉर एग्जाम्पल ये है operating system, यहाँ पर यहाँ पर है सारी की सारी प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रही है, ये है मेन मेमोरी। तो PCB स्टोर होंगे यहाँ पर। ये क्या है, एक रिजर्व्ड मेमोरी है operating system की, जिसे क्या बोलते हैं, कर्नल स्पेस बोलते हैं। तो हम ये बोल सकते हैं PCB operating system की रिजर्व्ड मेमोरी में स्टोर होते हैं और उस रिजर्व्ड मेमोरी को क्या बोला जाता है, कर्नल स्पेस बोला जाता है। तो अब हम समझते हैं PCB के स्ट्रक्चर के बारे में। तो PCB क्या था, PCB एक डेटा स्ट्रक्चर है जो क्या करता है, हर प्रोसेस से रिलेटेड इंफॉर्मेशन को स्टोर करके रखता है। तो ये जो Process Control Block है ना, ये जो PCB है ना, वो बहुत सारे एट्रीब्यूट को कंटेन करके रखता है। और वो एट्रीब्यूट कौन कौन से हैं, process ID, process state, process priority, process accounting information, program counter, PCB pointer, list of open file, process input output information और भी बहुत सारे इंफॉर्मेशन को ये कंटेन करके रखता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि प्रोसेस आईडी होती क्या है। प्रोसेस आईडी को क्या बोलते हैं, पीआईडी भी बोलते हैं। तो जब भी कोई नई प्रोसेस क्रिएट होती है ना, तो operating system क्या करता है, उस प्रोसेस के करस्पॉन्डिंग एक पीआईडी जनरेट करता है। यानी कि हम ऐसे बोल सकते हैं कि उस प्रोसेस को एक आईडी देता है जिसे क्या बोलते हैं, पीआईडी बोलते हैं। और ये पीआईडी क्या होती है, यूनिक होती है। इस पीआईडी का क्या बेनिफिट हुआ कि दो प्रोसेस के बीच में अगर डिस्टिंक्ट अगर कि अगर दो प्रोसेस के बीच में अगर डिफरेंस करना है ना, तो इस प्रोसेस आईडी के थ्रू कर सकते हैं। सेकेंड एट्रीब्यूट आता है PCB का प्रोसेस स्टेट। जो प्रोसेस स्टेट होती है ना, ये जो प्रोसेस स्टेट एट्रीब्यूट है ना, वो क्या कंटेन करता है कि उस प्रोसेस की स्टेट क्या है। और ये स्टेट कितने टाइप की होती है, पांच टाइप की स्टेट होती है। थर्ड एट्रीब्यूट आता है PCB का प्रोसेस प्रायोरिटी। ये जो प्रोसेस प्रायोरिटी है ना, वो क्या होता है, एक न्यूमेरिक वैल्यू होती है। और ये न्यूमेरिक वैल्यू क्या रिप्रेजेंट करती है, प्रायोरिटी को रिप्रेजेंट करती है, किसी भी प्रोसेस की प्रायोरिटी को रिप्रेजेंट करती है। और ये प्रायोरिटी कब असाइन करते हैं, जब जैसे ही PCB क्रिएट होता है ना, उस वक्त प्रोसेस की प्रायोरिटी को असाइन किया जाता है। नेक्स्ट एट्रीब्यूट है प्रोसेस अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन। ये जो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन है ना, वो क्या करती है, जो भी रिसोर्सेज प्रोसेस यूज कर रही है ना, उसकी इंफॉर्मेशन को कंटेन करके रखता है ये। नेक्स्ट एट्रीब्यूट आता है प्रोग्राम काउंटर। ये प्रोग्राम काउंटर क्या है, एक पॉइंटर है।
जो क्या पॉइंट करता है, प्रोग्राम का जो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होगा ना उसे कंटेन करके रखता है। या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि जो इंस्ट्रक्शन, जो भी नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो एग्जीक्यूट होना है, होना है ना, या फिर हम ये भी बोल सकते हैं कि नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन जो भी एग्जीक्यूट होना है ना उसके एड्रेस को कंटेन करके रखता है ये प्रोग्राम काउंटर। उसके बाद में एट्रीब्यूट आता है PCB पॉइंटर। जो PCB पॉइंटर है ना क्या करता है, जो नेक्स्ट PCB है ना उसके एड्रेस को कंटेन करके रखता है। फिर आता है लिस्ट ऑफ ओपन फाइल। जितनी भी फाइल्स प्रोसेस के थ्रू यूज की जा रही है ना उन सबको कंटेन कौन करके रखेगा, ये एट्रीब्यूट कंटेन करके रखता है। उसके बाद में आता है प्रोसेस इनपुट आउटपुट इंफॉर्मेशन। तो जितनी भी इनपुट आउटपुट डिवाइसेज हैं जो कि किसी भी प्रोसेस के कंप्लीशन के लिए चाहिए उन सबको कंटेन करके कौन रखेगा, प्रोसेस इनपुट आउटपुट इंफॉर्मेशन उसको रखता है। तो ये हमने देखा कि PCB होता क्या है और उसका स्ट्रक्चर क्या है। तो ये जो लिस्ट ऑफ ओपन फाइल है और जो प्रोसेस इनपुट आउटपुट इंफॉर्मेशन है ना वो क्या कंटेन करके रखती है, जितनी भी फाइल्स चाहिए प्रोसेस को कंप्लीट होने के लिए उनकी इंफॉर्मेशन को कंटेन करके रखेगी, और जितनी भी डिवाइसेस चाहिए प्रोसेस के कंप्लीट होने के लिए उसकी इंफॉर्मेशन को कंटेन करके रखेगी। तो ये हमने देखा स्ट्रक्चर ऑफ, तो ये हमने देखा PCB के बारे में, उसकी डेफिनेशन और उसके स्ट्रक्चर को।